Hi friends, welcome back to the channel. मैं हूं shweta singh और आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं बची हुई रोटी की एक बहुत ही अलग रेसिपी जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और सबको बहुत पसंद आती है, बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये मैंने ली है रोटी, ये तीन चार से पाँच रोटी है और ये मैंने दोपहर में बनाया था तो बच गया था। तो अब मैं इसके साथ में आप सबको एक रेसिपी बना के दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने ली है हरी चटनी। तो सबसे पहले मैंने एक रोटी रखी है और उस पर मैं थोड़ी सी हरी चटनी लगा दूँगी। और यहाँ पे जो चीज़ें यूज़ हो रही हैं वो बहुत सिंपल सी हैं और साथ में मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा टमाटो केचप। टमाटो केचप भी हम इसमें लगा सकते हैं। अगर आप हरी चटनी या मीठी चटनी नहीं लगाना चाहते तो पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं। और उसके बाद मैं इस पर लगा रही हूँ थोड़ा सा, आप देख सकते हैं मैंने आलू का पराठा बनाया था तो उसका आलू बच गया था, तो वो आलू को मैं इस पर लगा दूँगी, अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी। और अब मैं इस पर रखूँगी प्याज, टमाटर, ककड़ी। तो इन सबको हम अच्छे से इस पर लगा देंगे जैसे मैं लगा रही हूँ। और एक बहुत ही अलग रेसिपी बनके तैयार होगी। और इसमें सारी चीज़ें होती हैं, अक्सर हम लोग नाश्ते में या खाने में बनाते हैं वो बच जाती हैं, तो हमेशा तो हम लोग उसे फेंक नहीं सकते ना। तो इसके लिए मैं ऐसे इस तरह से इसको बना रही हूँ। और साथ में मैं थोड़ा सा इसमें चीज़ डाल दी हूँ। चीज़ मैं बहुत ज़्यादा नहीं डाली हूँ, अगर आपको चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है तो अपने हिसाब से इसमें और भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा डालेंगे चाट मसाला। और चाट मसाला डालने के बाद हम ऊपर से इस पर एक रोटी से इसे कवर कर देंगे। और बिल्कुल इसी तरह तरीके से फिर ऊपर जो रोटी रखी है उस पर भी हम हरी चटनी लगाएंगे, टमाटो केचप लगाएंगे, फिर उसके बाद आलू जो था वो लगाएंगे और फिर हम ककड़ी, टमाटर, प्याज जो भी आप ऐसे खाना पसंद करते हैं उसमें लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं फटाफट से इसमें अभी चटनी और सॉस लगा ली हूँ, तो आलू लगा रही हूँ, फिर टमाटर, ककड़ी, प्याज इस पे रख दूँगी। और अक्सर ये शाम में ना बनाएंगे तो एक evening snacks बच्चों के लिए बहुत अच्छा ये तैयार हो जाएगा। और इसमें जो चीज़ें हैं वो आपके घर की ही हैं, कुछ आपका वेस्ट भी नहीं होगा और एक अलग टेस्ट मिलेगा उनको। तो यहाँ पे आपने देखा मैंने इस पे चीज़ और चाट मसाला भी डाल दिया है। ऊपर से दूसरी रोटी का लेयर लगाएंगे, फिर सेम प्रोसेस वही करना है। और आप इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से चीज़ें ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसे और भी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनाना चाहते हैं तो पनीर वगैरह भी डाल सकते हैं। नहीं तो कभी हम लोग पनीर टिक्का बनाते हैं और वो बच जाता है तो सेम प्रोसेस से हम पनीर टिक्का भी अंदर डाल के और थोड़ा चीज़ की क्वांटिटी और बढ़ा दें और इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगा के इसको बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, मैंने ट्राई किया है। और अगर आप लोग बोलेंगे तो वो रेसिपी भी मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।
और इसके आगे ना पिज़्ज़ा, बर्गर ये सब चीज़ें फीकी लगती हैं। अगर आप इसको जैसे हम लोग पनीर टिक्का के साथ में बनाते हैं वैसे बनाए तो। तो दूसरा मैंने ऊपर से एक रोटी लगा के उसको कवर कर दिया। ये चार रोटी का लेयर तैयार हो चुका था। तो यहाँ पे मैंने पैन को ग्रीस कर लिया है और उसके बाद उसको इसमें रख देंगे और अच्छे से प्रेस कर देंगे। फिर इसका लिड लगा के लो फ्लेम पे हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो बहुत ही इजी snacks recipe बहुत ज़्यादा यम्मी बन के तैयार होगी। तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसे लो फ्लेम पे कवर करके छोड़ दिया है। और पाँच मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएँगे और थोड़ा सा ना हम बटर या घी जो आपको पसंद हो वो आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा इस पर घी लगा रही हूँ। तो ऊपर के साइड भी अच्छे से घी को लगा देंगे और उसके बाद आप चाहें तो तुरंत पलट दें, नहीं तो पाँच मिनट के लिए या दो मिनट के लिए इसे कवर कर दें। वैसे तो मैं अभी इसको पलटने वाली हूँ, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसे प्रेस करूँगी और उसके बाद इसे मैं पलट दूँगी ताकि दोनों साइड अच्छे से इसमें पूरा सेक जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे मैंने पलट दिया है और पलटने में भी कोई दिक्कत नहीं हुई, बड़े ही आराम से इसको मैंने पलट दिया। तो बस अब हम फिर से इसे पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे लो फ्लेम पे। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे कवर कर दिया है। और बची हुई रोटी की एक और रेसिपी मेरे चैनल पे है, rotinoodles करके, उसको आप सबने बहुत ज़्यादा प्यार दिया तो उसके लिए बहुत बहुत thank you. तो पाँच मिनट बाद मैंने ढक्कन हटा दिया है और ये आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बन के तैयार है। तो चलिए फटाफट से इसे हम काट लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे चॉपिंग बोर्ड पे रखा है और उसके बाद कटर की हेल्प से मैं इसे काटूंगी। आप नाइफ़ से या कटर से जिससे आपको सही लगे आप काट सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे कट करना शुरू कर दिया था। तो ये काफ़ी गर्म है, थोड़ा संभाल के। और उसके बाद इसे आप सर्व करिए। इसमें अलग से आपको चटनी सॉस लगाने की ज़रूरत नहीं है, सारे फ्लेवर इसके अंदर आपको मिलेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है, बड़ों को भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो कभी-कभी होता है घर में अगर आपकी कुछ चीज़ें बच जाती हैं ना तो उससे आप कुछ नया बना सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये यम्मी सा ये रोटी का snacks हमारा बनके तैयार हो चुका है। तो आप सब इसे पसंद करेंगे। पहले जो मैंने rotinoodles की recipe डाली थी उसकी तरह तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे भी। मैं और कोशिश करूँगी ऐसी recipe आप सबके साथ शेयर करती रहूँ जो कि घर में बड़े ही आसानी से बन जाए और कोई भी चीज़ आपके घर की वेस्ट ना हो। तो अगर आपको ये recipe अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care. Thanks for.